दोस्तों आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे Figures of Speech के अंतर गताने वाली एक टर्म एंतिसेथेसिस की एंतिसेथेसिस जो होता है एंतिसेथेसिस is a figure of speech which refers to just a position of opposing or contrasting ideas. मतलब जो हम कहते हैं उसका ठीक opposite वहाँ पर कहा जाता है It involves the bringing out of contrast in the ideas इसमें क्या होता है? Ideas में विरोधाभास होता है. By an obvious contrast in words, सब जो के द्वारा, clauses के द्वारा और sentences के द्वारा मतलब एक कही बात को अगला ही sentence या अगला ही clause उसको विरोधाभास के रूप में भी प्रकट कर सकता है. Within a parallel grammatical structure जो की समानंतर grammatical संदशना के द्वारा होता है. अब इसके example देखते हैं. कुछ examples हैं, जैसे कि man proposes, God disposes. आदमी propose करता है, तो भगवान dispose कर देता है. Love is an ideal thing, marriage a real thing. Love is an ideal thing है, marriage is a real thing है. That's one small step for man, one giant leap for mankind. जो कि मनुष्च के लिए छोटा कादम होता है, एक giant leap होता है, मानव जाती के लिए. इस परकार कुछ और example दिये हुए मैंने, आप इनको पढ़िएगा और समझेगा. उम्मीद करना, आपको वीडियो पथन्द आएगा. इस परकार के और वीडियो देखने के लिए, हमारा चैनल को लाइक और सब्सक्राइब परें. Till then, keep learning. Thank you very much.